नमस्त दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल में आज हम बनान जा रहे हैं जिंजर ब्रेड क्रूकीज और इसके उपर का जो रॉयल आइसिंग है वो भी हम दोस्तों सिखेंगे तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं एक बाउल के उपर मैंने रखिये चन्नी उसमें हम ड लेंगे सौका पावडरो को मतलब चुट cer पावडर और वन फोटी स्पूल लेना है लों का पावडर वन फोर्टी स्पूल हमें डाला है बैकिंग पावडर और सारी चीजों का हम अच्छे से जहानता है चानने के वार्द यूमी से मिला पे लेंगे यहांपे बनांदर सेम प्रोपॉर्चन में डाल सकते हो और यहाँ पे मैंने पाउडर शुकर को छान के लिए है और ये हमें लेना है 45 ग्राइम यह हमें मार्केट वाला ही पाउडर शुकर लेना है अब सारी चिज़ों को हम बेटर से अच्छे से पीट करके लेंगे अच्छे से हमें इसे mix करके लेना है यह दिखिए अच्छे से बीट हो गया है इसका color भी change हो गया है यहाँ पर हमें जो dry चीज़े mix करके रखे थी यह दिखिए यह हम इसमें थोड़ी-थोड़ी करके डाल देंगे और एकदम हलके हाथ से हमें इसे मिला के लेना है बिल्कुल भी हमें जोर से इसे मसलना नहीं है इसे सिर्फ हमें एक साथ में मिला के लेना है बिल्कुल भी इसे हमें आटेजे से गुन के नहीं लेना है और इसमें हमें एक्स्टार दूद डालने का भी जरूरत नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हो यह अच्छे से डो बन गया है मैंने यहाँ पर किदर भी दूद का इस्तिमल नहीं किया है यह देखिए यह अच्छे से परफेक्ट बना है यहाँ पर हम लेंगे पाश्मेट पेपर या बटर पेपर कुकी का जो हमने आटा बना के लिया है यह हमने इस पर रख दिया है इसके उपर हम रखेंगे ऐसे पेपर और इसे हम अच्छे से बेल के लेंगे हमें जाधा पतला भी नहीं बेलना है और जाधा मोटा भी नहीं मैं आपको दिखाऊंगी आगे कि आप में कितना बेल के लेना है यहां पर आप देख सकते हो अच्चे से बेल के हो गया है यह देखिए अब इसे हम फ्रिज में रखेंगे पंद्रा मिनिट के लिए ऐसे बन करके इसे हमें पंद्रा मिनिट बात फ्रीज से मैंने निकाला है इसे आप अभी खोलेंगे और मार्केट में ऐसे कुकी कडर आते है किस्मस के तो आप वो यूज कर सकते हो जो आपको शेप पसंद है वो आप ले सकते हो साइड साइड से जो कुकी का बैटर है वो हम निकाल के लेंगे और इसे हम अलके आद से ऐसे निकाल के लेंगे ये देखिए इसका आप तिकनेस देख सकते हो अभी फिर से हम इसे 10 मिनिट के लिए फ्रीज में रखेंगे यहाँ पर मैंने बेकिंग ट्रे लिया है और उसके उपर मैंने बटर पेपर रखा है और उसके उपर हम ये कुकीज रखेंगे इसे हमें बेक करना है 170 डिक्री पे बोथ कॉइल ओन टोस्ट मोड पे 15 मिनिट के लिए और ओटे जी को आप पहले प्री हिट करना ना भूलिएगा दोस्तो और इसे हम ऐसे दूर-दूरी प्लेस करना है क्योंकि बटर है बटर के वज़ा से ये फूल जाती है तो इसके लिए हम ऐसे दूर-दूरी रखेंगे यहाँ पे अब देख सकते हो दोस्तो कुकीज हमारी अच्छे से बेख हो गई है हम जब कुकीज ओवन में से निकालते है तो वो थोड़ी नरम रहती है पर वो जैसे थंडी हो जाती है तब क्रंची हो जाती है अब इसका हम रॉयल ऐसिंग देखते है यहाँ पे मैंने half cup लिया है आइसिंग शुगर और इसको मैंने अच्छे से छान के लिया है अब इसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून दूद यहाँ पे हमें दूद समभाल के डालना है थोड़ा-thोड़ा करके हमें इसमें डालना है यह दो टेबल स्पून में ही मेरा रॉयल आजिंग बन जाएगा यहापे आप देख सकते हो यह अच्छे से बन गया है इसका एक ऐसे रिबिन जैसे आ रहा है देखे नीजे यह इतना ही हमें पतला रखना है अभी इसमें से थोड़ा सा मिक्षर हम दूसरे कटोरी में निकाल के लेंगे और इसमें हम डालेंगे ग्रीन कलर यहापे मैं जैल कलर यूज कर रहे हो आप कोई भी कलर यूज कर सकते हो इसे हम अच्छे से मिला के लेंगे यह देखेगा यह दोस्तों ज़्यादा यूज नहीं होती है तो थोड़ा थोड़ा सा ही बनाईए इसको यहापे मैंने सारे कलर्स बना के लिए है मैं आपको यहापे यह ट्री बना के दिखाऊंगे ऐसे पैपिंग बैग में हमें यह रॉयल आजिंग फिल करके लेनी है और ऐसे हमें इसे पॉर्डर मना के लेना है और पीच वाला पार्ट है वो हमें इसे फिल करके लेना है और इसके उपर मैं यह स्प्रिंकलर रखूंगी यह देखिए वाइट से हम इसके उपर इसे डिजाइन करके लेंगे और इसके उपर हम ऐसे sprinklers लगाएंगे यह royal icing set होने के लिए आदा गंटा चाता है यहाँ पर हमारी Christmas tree बनके ready है अगर आपको Santa Claus की royal icing देखनी है तो मेरा YouTube shot देखना ना बुलिएगा यहाँ पर हमारी gingerbread cookies with royal icing बनके ready है अगर आपको मेरी यह recipe अच्छे लगी हो तो please like, share, comment and subscribe to my channel Thank you everyone